Rose tree दो चार और।
दोस्तों, क्या आप इन फलों के राजा को the king of the fruits को पहचानते हैं? यह है आम, यानी कि मैंगो, जो कि कहलाता है फलों का राजा। क्या आपको भी लगता है ये फलों का राजा है? क्या आपको भी आम खाना पसंद है? मुझे आम पसंद है, लेकिन ये मेरा पसंदीदा फल नहीं है, पर फिर भी मुझे ये पसंद है। तो आम तो हमने कभी ना कभी खाया होगा, किसी ना किसी रूप में, शायद फल के रूप में या फिर किसी और रूप में। तो आज एक और रूप देखने वाले हैं हम आम का, जो कि है यह, यानी कि आम का अचार। क्या आपने इसे खाया है? पर क्या आम का अचार आम से बनता है? हम्म, तभी तो ये आम का अचार है। लेकिन क्या ये इन पके हुए आमों से बनता है? जी नहीं, आम का अचार बनता है कच्चे आमों से, यानी कि अम्बी से। तो इन कच्चे आमों से बनता है आम का अचार। और आज हम जानने वाले हैं कि यह आम का अचार आखिर बनता कैसे है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं सामग्री क्या लगती है, यानी इंग्रेडिएंट्स क्या-क्या होते हैं आम का अचार बनाने के लिए। तो सबसे पहले आता है हमारा आम, यानी एक किलो कच्चे आम यदि हम लेते हैं और उसका आम का अचार बनाते हैं तो कैसे बनेगा वो हम देखते हैं। तो सबसे पहले हमें चाहिए वन के जी रॉ मैंगो। सबसे पहली ज़रूरत है हमारी कच्चे आम की, यानी कि अम्बी। तो उसके बाद हमें और क्या चाहिए होगा? और हमें चाहिए होगा 50 ग्राम मेथी दाना, यानी कि 50 ग्राम फेन्यूग्रीक सीड्स, जो कि होते हैं यह मेथी का दाना जो होता है उसे बोलते हैं फेन्यूग्रीक सीड्स। उसके अलावा हमें चाहिए होगा 25 ग्राम पिसी हुई लाल मिर्च, यानी 25 ग्राम रेड चिली पाउडर। यह हम अक्सर अपने खाने में इस्तेमाल करते हैं, हरी मिर्च पाउडर जो होता है मिर्ची के लिए। उसके अलावा हमें चाहिए होगा 30 ग्राम कलौंजी, 30 ग्राम कलौंजी। कलौंजी एक काले रंग की होती है, ब्लैक कलर के ये सीड्स होते हैं, इसे बोलते हैं हम कलौंजी। फिर हमें चाहिए होगा 50 ग्राम सौंफ, यानी कि 50 ग्राम फेनल सीड्स, जो कि होती है यह सौंफ। जब हम खाना खा लेते हैं, अक्सर अगर हम कहीं खाना खाने जाते हैं तो अंत में हमें सौंफ के साथ मिश्री मिलती है। ये वही सौंफ है जिसकी खुशबू से हम उसे पहचान सकते हैं। फिर हमें चाहिए होगा एक चम्मच काली मिर्च, यानी कि वन स्पून ब्लैक पेपर, जो कि है यह। और चाहिए होगा 25 ग्राम हल्दी, 25 ग्राम टर्मरिक, यानी कि जो पीले रंग की हल्दी होती है वो, और 150 ग्राम नमक, 150 ग्राम सॉल्ट। नमक तो हमें पता ही है, स्वादानुसार हम डालते हैं हर सब्जी में, तो यह नमक भी ज़रूरी है अचार में, बहुत ज़्यादा ज़रूरी।
उसके अलावा हमें चाहिए होगा एक लीटर सरसों का तेल, वन लीटर मस्टर्ड ऑयल। सरसों का तेल जो है वो बहुत ज़रूरी है अचार बनाने के लिए। यदि आपने कभी आम का या कोई और अचार देखा हो तो आपने देखा होगा कि वो अक्सर तेल में होता है, क्योंकि तेल जो है वो आम के अचार में और दूसरे अचार को बनाने में इस्तेमाल होता है। चलिए अब देखते हैं कि यह बनेगा कैसे हमारा आम का अचार। सबसे पहले सारे मसालों को आपस में मिला लें और उसमें आधा कप तेल डालें। तो ये जितने भी मसाले हैं इन्हें आपस में मिला लेंगे और फिर उसमें आधा कप तेल डालेंगे। उसके बाद कुछ आम के टुकड़ों को लें और उन्हें मसालों में अच्छे से मिला दें। तो फिर बाद में हमें आम के कुछ टुकड़ों को लेना है और मसाले में अच्छे से मिला देना है। यानी हम प्लेट में रख सकते हैं और उसे अच्छे से मसाले से ढक सकते हैं आम के टुकड़ों को। एक कांच के जार में इन मसालों वाले आम के टुकड़ों को रखें। फिर जितने आम के टुकड़े हमने लिए होंगे उसे कांच के जार में रखना है। आम के इन टुकड़ों पर थोड़ा और मसालों का मिश्रण डालें। जो मसाले मिक्स करके हमें रखे थे उसका मिश्रण जो है उसे छिड़कना है थोड़ा सा और। फिर से कुछ और आम के टुकड़ों को ले और उन्हें मसालों में अच्छे से मिला दे। फिर से हमें वही करना है, कुछ और टुकड़े लेने उन्हें मसालों में मिलाना है। फिर दोबारा कांच के जार में इन मसालों वाले आम के टुकड़ों को रखें और फिर से आम के इन टुकड़ों पर थोड़ा और मसालों का मिश्रण डालें। ऐसे ही मसालों वाले आम के टुकड़ों को जार में डालते जाएँ। कब तक? ऐसा तब तक करते रहे जब तक आम खत्म ना हो जाए। उसके बाद बचे हुए तेल को जार में डालें ताकि आम जो है सारे वो ढक जाए तेल से और जार को ढक्कन से अच्छे से बंद कर दें। फिर इस जार को हफ़्ते भर तक धूप में रखें। आम के टुकड़े खाने के लायक मुलायम हो जाएँगे। इस तरह आम का अचार बनकर तैयार हो जाएगा। तो ये पूरा जो सामग्री थी उनको हमने मिलाकर बनाया आम का अचार। तो दोस्तों हमने देखा कि अचार कैसे बनता है, हाउ इज़ pickle made. खासकर हमने अभी देखा आम का अचार कैसे बनता है। यह एक तरीका है आम का अचार बनाने का। दूसरे अचार भी कुछ कुछ इस तरह से बनते हैं, लेकिन यह बहुत से तरीकों में से सिर्फ एक तरीका है। क्या आपके यहाँ भी आम का अचार इसी प्रकार बनता है? जरा पता कीजिए कि आपके यहाँ जो आम का अचार है या कोई और अचार है, आखिर उसमें क्या-क्या सामग्री डलती है और वो कैसे बनाया जाता है। जरा अपने पसंदीदा अचार को कैसे बनाया जाता है यह पता कीजिए।